नमस्ते, आज मुझे आवश्यकता महसूस हो रही है कि मैं Godi Media नामक प्रवृत्ति पर विचार करूं, जिसे एक प्रसिद्ध पत्रकार और समाचार एंकर ने उचित रूप से स्वर्णिम शब्दों में कहा है। Godi Media चैनल्स, उनके समाचार प्रस्तुतकर्ताओं और एंकर्स, लगता है, नफरत के प्रसारकों के प्रति अपनी बुद्धि, ईमानदारी और नैतिक मार्गदर्शन की परामर्शता को स्वीकार कर चुके हैं और उनके द्वारा प्रसारित और बढ़ावने वाले द्वेष और धार्मिक विभाजनों को अपने प्रसारणों के माध्यम से पैदा किया जा रहा है। चौंकाने वाली बात यह है कि वे इसका केवल कुछ हजार रुपयों के लिए कर रहे हैं। दुखद तौर पर उनके समाचार सामग्री का एक छायाचित्र समाज के विभिन्न वर्गों में पाए जा रहे हैं, आर्थिक रूप से पिछड़े हुए और समृद्ध, शिक्षित और कम शिक्षित, युवा, छात्र, कार्यालय जाने वाले, सिविल सेवक, पेशेवर और अनगिनत दूसरों में। ऐसा लगता है कि यह समाचारों का सेवन करने के लिए मानव मनोबल को बहुतायता दी गई है, बिना यह विचार किए कि उनकी प्रस्तुति की जानकारी सत्य और मान्यता में है या नहीं। मैं इन पत्रकारों और समाचार प्रस्तुतकर्ताओं से यह प्रश्न करना चाहता हूँ, क्या वे उन दूषित कमाई से खुद के परिवार और बच्चों को खुश महसूस करते हैं? कितने समय तक वे इस दूषित धन से अपने आप को और अपने परिवार को पाल सकते हैं? कर्म का सिद्धांत कहता है कि कर्मों का परिणाम होता है और जीवन चक्रवृद्धि की ओर बढ़ता है। इसलिए उनकी द्वेष प्रसारण की कीमत कभी न कभी उनके खुद के जीवन को प्रभावित करने के लिए लौट सकती है और उनके परिवार और बच्चों को प्रभावित कर सकती है। उन्हें उस समय किसके लिए जवाबदेह ठहराना होगा? किस्मत या उच्च शक्ति के लिए? जब उनके बच्चे अपने भविष्य में होने वाले खंडन के बारे में सवाल करेंगे तो उनके पास क्या उत्तर होगा? क्या वे अपने संतानों को पालने और शिक्षा देने के लिए उपयोग किए गए माध्यमों की तारीफ कर सकते हैं? यह मान लेने में योग्य है कि इन्हीं माध्यमों ने उनकी संतानों के भविष्य और जीवन की अवनति में योगदान किया हो सकता है, सिर्फ उनके प्रत्यक्ष वंशजों के लिए ही नहीं, बल्कि शायद आने वाली पीढ़ियों के लिए भी। क्या उन्हें उस समय भी नुकसान को ठीक करने का प्रयास करने का आवाज होगा? दुखद तौर पर तब तक उनके कर्मों की मूल्य लिया जाने का समय बहुत पहले चुक जाएगा। यहाँ तक कि उनकी आंसू और माफी भी उनके हाथों पर लगे रक्त के दाग और उनके पापों के भार को साफ नहीं कर सकेंगी। संभावना है कि यदि यह उन्हें एक जागरूकता के रूप में लिया जाए तो वे फिर भी अपने कार्यों की दिशा सुधार सकते हैं, लेकिन उनके कार्यों की भारी गंभीरता का सम्मान करना उचित है। मैं जो आत्मविश्वास के साथ कह सकता हूँ वह ये है, भारत मेरा प्रिय देश है और उसके सभी निवासियों को मैं अपने भाई बहन मानता हूँ। जय हिंद।